तो चलिए शुरू करते हैं। अब तक हो सकता है कि यह उसका प्लान हो हमें फंसाने का। देखिए, मुझे लगता है कि हमको ज्यादा ही सोच रहे हैं। वह लड़की कहर रघुवंशी नहीं हो सकती, आप जानती है ना कि हमने खुद अपनी आंखों से उसे मरते हुए देखा था। फाइव साल बाद अगर ये लौटकर आई है तो ये कौन है हमें जानना होगा, और अगर यह कहर रघुवंशी है तो इसको दोबारा हमारी जिंदगी से जाना होगा। अगर यह जिंदा रही तो हम जिंदा नहीं रह पाएंगे। एलविश अग्निवंशी हमें जीते जी जला देगा। अब आगे, कहर किसी काम से बाहर आई हुई थी। असल में कहर अपने घर आई थी जहां पर उसकी परवरिश हुई थी। असल में जब कहर ने हॉस्पिटल में अपने भाइयों और मां को देखा था, जब से उसे उनकी फिक्र लगी हुई थी और वह उनसे मिलने के लिए बेकाबू हुई पड़ी थी, पर उसके हिम्मत नहीं थी कि वह उनके सामने चली जाए। वह यहाँ पर चोरी चुपके ही आई थी क्योंकि वह जानती थी इस वक्त तो उसका परिवार सो चुका होगा। उनको देखना चाहती थी पर नहीं कर सकती थी। ऐसा उसने बड़ा सा कोट पहन रखा था और सिर पर कैप लगा रखी थी ताकि उसे कोई यहाँ पर पहचाना ना। उसकी आंखों में मोटे मोटे आंसू थे। वह अपनी माँ की गोद में सर रखकर रोना चाहती थी, अपने भाई को गले लगाकर उससे पूछना चाहती थी कि इतने सालों तक तुम लोग कैसे थे, पर वह ऐसा नहीं कर सकती थी क्योंकि उसने उनकी इज्जत मिट्टी में मिला दी थी और यहाँ से बहुत दूर भाग गई थी। उन लोगों ने उसे मरा हुआ समझ लिया है और वह वापस नहीं जाना चाहती थी। वह चाहती थी कि वह लोग उसे मरा हुआ ही समझे क्योंकि कहर ने इन्वेस्टिगेशन करवाया था और उसे पता चला था कि उसकी वजह से उसके पेरेंट्स को बहुत गुस्सा आना पड़ा था। अग्निवंशी फैमिली ने उनकी बहुत इंसल्ट की थी और यह भी कहा था कि उनके घर की लड़की बिगड़ी है। उसे ये सब कल ही पता चला जब उसने इन्वेस्टिगेशन करवाया। कहर को ये भी पता चला कि उन लोगों ने उसकी फोटो पर माला चढ़ा दी है। उनकी नज़र में वह बहुत पहले ही मर चुकी है। कहर की हिम्मत नहीं हुई, वह वापस चली गई उनके पास। उन्होंने कही कि मैं जिंदा हूँ, मुझे देखो, मुझे जीते जी मत मारो, मैंने कोई गलती नहीं की है। पर फाइव साल पहले जो कुछ भी हुआ था, कहर उसे हार नहीं करना चाहती थी। वह अपने बच्चों के साथ अपनी जिंदगी में खुश थी और वह अपने पेरेंट्स को भी उनकी जिंदगी में खुश रहने देना चाहती थी। वह नहीं चाहती थी कि उसकी फैमिली दोबारा से उसकी वजह से ट्रोल हो और वह सब कुछ वापस से बर्दाश्त करें। कहर काफी देर तक वहां पर खड़ी रहे और रोती रही। कहर अपने पुराने दिनों को याद कर कर जब उसकी पेरेंट्स ने उसे किसी के घर पर शादी कर भेजा था और वह सब कुछ बर्बाद कर कर चली गई थी, वह वापस अपनी कार में आई और अपने होटल की तरफ निकल गई। उसका यहाँ पर इतनी रात को अकेला जाना सेव नहीं है। कहर अपनी होटल की तरफ जा ही रही थी कि रास्ते में उसे ट्रैफिक मिल गया। उसे वहां पर भी काफी ज्यादा वक्त हो गया था। कहर को रास्ते में एक कार के अंदर कुछ बदतमीज लड़के दिखाई दिए जो कार की विंडो खोलकर उसे छेड़ रहे थे। कहर की नज़र उन्हें देखा, उसके बाद अपनी नज़र फेर ली। जब उन बदतमीज लड़कों ने ये देखा तो वह उस पर टिप्पणी देते हुए बोले, उफ, क्या बात है, चलेगी क्या हमारे साथ होटल? तुझे आज हम जन्नत दिखाएँगे, तू भी क्या याद रखेगी। बोलते हुए वे सब हंसने लगते हैं। तेरी जैसी खूबसूरत लड़की हमारे पास होनी चाहिए। फिर एक ने अपने होठों को जोर से काटा और फिर कहर को देखते हुए उसे बोला, क्या तुझे मुंह मांगे चुम्मा देंगे हमें? कहर कुछ देर तक उनकी बातों को इग्नोर करे गई, लेकिन जब उन लड़कों ने अपनी हद पर कर दी तो कहर भी नहीं रुकी, उसे बहुत गुस्सा आ रहा था। कहर जब उनकी घिनौनी बातें सुनी तो उसे बहुत गुस्सा आया, लेकिन फिर भी उसने सोचा क्यों नहीं बदतमीज और पागल लोगों की मुंह नहीं लगे, क्योंकि इतनी रात पहले ही हो चुकी थी और उसे अपने बेटों की फिक्र हो रही थी। वैसे भी कहर घर पर किसी को बताकर नहीं आई थी। अगर कहर के बच्चों को पता चल जाता कि कहर वहां पर फिलहाल है नहीं तो उसके बेटे पूरे घर को सिर पर उठा देते। वहीं कहर उन लड़कों से इरिटेट होकर अपनी कार की स्पीड को तेज कर देती है, लेकिन अभी भी वो लड़के कहर को परेशान करने के लिए अपनी कार का हॉर्न बजाते हुए बड़ी जोर जोर से हंस रहे थे। उन लड़कों ने अपनी कार से कहर की तरफ लॉलीपॉप फेंकते हुए कहा, हमारा इससे भी अच्छा है क्या तुम? कहर उन लड़कों के घिनौनी बातों को सुनकर अवॉइड कर रही थी, पर गुस्से से उसकी आंखें लाल हो गई। तभी ट्रैफिक हटने लगा और कहर ने अपनी कार को आगे बढ़ा दिया। कहर के वहां से जाने के बाद कोई एक शख्स दूसरी कार से बाहर निकला और उन लड़कों की कार के पास आ गया और उसमें से जिस लड़के ने कहर की तरफ लॉलीपॉप फेंका था उसे बाल से पड़कर विंडो से ही बाहर खींच लिया और एक के बाद एक उसके मुंह पर पांच करने लगा। उसे बंदे को सांस लेने का मौका तक नहीं मिला और उस शख्स ने उसे बंदे का पूरा थोबड़ा बिगाड़ दिया था। उसके साथ आए लड़के यह नजारा देखकर डर गए और उन्होंने हंसना बंद कर दिया। वह भी कार से बाहर आ गए गुस्से से। तभी वह शख्स दर्द से कराहने लगा क्योंकि उसके मुंह से खून आने लगा। अब बाकी लोग भी नजारा देख रहे थे पर चुपचाप खड़े थे और वहां पर जाम लग गया था। जो आदमी उस बंदे को पीट रहा था जिसने कहर के ऊपर लॉलीपॉप फेंका था, उसका सिर उल्टी दिशा में ही कार की विंडो से लगा दिया, रगड़कर विंडो से लगा दिया। उसकी इतनी बेरहमी देखकर तो बाकी की लड़के पीछे हट गए, उनके माथे पर पसीना आ गया था। जो शख्स उन गुंडे को पीट रहा था जिन्होंने कहर को छेड़ा था, उन गुंडों की हालत खराब हो गई थी कि उनकी, क्योंकि उनमें से एक आदमी तो लगभग अधमरा हो गया था, उसे इतना मारा गया था और वहां मौजूद सभी लोग तमाशा देख रहे थे जैसे वह कहर के वक्त तमाशा देख रहे थे जब वह लड़के कहर के साथ बदतमीजी कर रहे थे और उसे छेड़ रहे थे। तभी उसे आदमी ने एकदम से अपने हाथ में झूल रहे उसे बेहोश आदमी को एकदम से जमीन पर फेंक दिया, जिससे वह आधी मुंह सड़क पर गिरा और उसके दांत से खून निकलने लगा। बहुत शौक है ना तुम लोगों को लॉलीपॉप खाने का, मैं तुम लोगों को लॉलीपॉप खिलाता हूँ, वह गुस्से से चिल्लाया। वह शख्स उस आदमी के दोस्तों की तरफ बढ़ने लगा। वह लड़के डर से पीछे होने लगे। उसने उसमें से एक लड़के का शर्ट पकड़ लिया और उसे अपनी तरफ खींच लिया, जिससे उस लड़के का शर्ट फट गया और वह जमीन पर गिर गया। यह नज़ारा इतना भयानक है कि बाकी के दो लड़के तो जमीन पर बैठ गए और बोल, प्लीज हमें माफ कर दीजिए, आखिर हमने गलती क्या की है जो आप हमें पीट रहे हैं। तभी वहां पर पुलिस आ गई। अचानक से इतनी भीड़ को देखकर पुलिस ने जब यह नज़ारा देखा तो वह जल्दी से आ गए और बोले, मिस्टर इग्निवेशी what happened, आप इन लड़कों को पीट क्यों रहे हैं? एलविश ने अपनी सर्दी निगाहों से पुलिस कांस्टेबल की तरफ देखा, जिसे पुलिस कांस्टेबल भी डर गया क्योंकि वह एलविश के खौफ से वाकिफ था, जहां का बच्चा बच्चा एलविश को जानता था। एलविश ने गुस्से से कहा, तुम अभी तक कहाँ थे जब ये लड़के एक लड़की को छेड़ रहे हैं और तुम यहाँ पर लास्ट में तमाशा देखने आए हो। मिस्टर इग्निवंशी आप इन्हें छोड़ दीजिए वरना यह मर जाएंगे, आप बाकी हम पर छोड़ दीजिए, हम इन्हें संभाल लेंगे और दोबारा से आपको कोई तकलीफ नहीं होगी, हम वादा करते हैं। एलविश इस वक्त बहुत गुस्से में था। उसने कांस्टेबल को देखते हुए कहा, इन्होंने मेरी कहते कहते एलविश के शब्द के मुंह में ही रह गए। एलविश ने गुस्से से उस आदमी को छोड़ा और अपने हाथों को देखने लगा तो कांस्टेबल जल्दी से उसके पास वाटर बोतल लेकर आया और एलविश के हाथों पर डालने लगा। एलविश ने अपने हाथों को धोया। वहां पर बाकी लोग यह नज़ारा देखकर हैरान थी कि इस आदमी इस आदमी ने उन लड़कों को इतना मारा, यहाँ पर खून खराब हुआ, लेकिन फिर भी कांस्टेबल उल्टा इसे डर रहे हैं, इसका मतलब कि इसका और आप बहुत ज्यादा खतरनाक है। एलविश ने गुस्से से इनको यहाँ से साफ करो, आज के बाद अगर मुझे ये दिख गए तो मैं इन्हें छोड़ूंगा नहीं। एलविश ने खुले आम धमकी दे दी थी उन लड़कों को, जिससे वह लड़के तो कांप गए। पुलिस कांस्टेबल ने यह नज़ारा देखा और एम्बुलेंस को कॉल कर दिया क्योंकि इनको हॉस्पिटल पहुंचना बहुत जरूरी था। एलविश अपनी कार में वापस गया और फिर वहां से चला गया। जब वह अपनी कार ड्राइव कर रहा था उसकी पकड़ स्टीयरिंग व्हील पर इतनी मजबूत थी कि जैसे वह उसे तोड़ देगा। उसका खून खौल रहा था, वह अभी भी शांत नहीं हुआ था। असल में एलविश कहर की कर के पीछे ही था और जैसे उसने उन लड़कों ने कहर के साथ बदतमीजी करते हुए देखा तो उसने सोचा था कि कहर खुद हैंडल कर लेगी, उन्होंने मुंह तोड़ने जवाब देगी, लेकिन उसे चुपचाप निकलते हुए देखकर उसे कहर पर भी बहुत गुस्सा आया था। वैसे तो उसके सामने चुप नहीं रहती, लेकिन इन लड़कों के सामने बोलने की उसकी हिम्मत नहीं हुई। मेरे सामने से शेरनी बना होता है।
एलविश ने एक साइड कार रोक दी और कार से बाहर आ गई और अपने सिगरेट को अपनी पॉकेट में ढूँढने के बाद उसने सिगरेट को फायर लेटर से जलाकर उसकी कश भरने लगा। इस वक्त एलविश अपना गुस्सा शांत करना चाहता था। उसकी आँखों के सामने वह नज़ारा घूमने लगा जब उसने कहर को होटल से बाहर जाते हुए देखा था। वह भी चुपके चुपके तो उस शक हुआ था और वह जब उसने टाइम देखा कि इतना वक्त हो चुका है तो न जाने क्यों वह बिना सोचे समझे उसके पीछे पीछे कार लेकर चलाया और उसने कहर को फॉलो किया था। उसने ये भी देखा था कि कहर अपने पुराने घर पर गई थी। उसे ये देखकर भी बहुत ज्यादा गुस्सा आया था कि कहर की अपने फैमिली के साथ अभी भी रिलेशन है और उसकी फैमिली ऐसा ढोंग करती थी कि उन लोगों का कहर से सारे रिश्ते खत्म हो चुके हैं। पर जब एलविश ने देखा कि कहर अपने घर के बाहर खड़ी है काफी देर तक, तब उसे समझ आया कि कहर की फैमिली ने उसे बेदखल कर दिया है। वह कहर को फॉलो करते हुए ही होटल जा रहा था, पर जब रास्ते में उसने ये सब होते देखा तो उसे रहा नहीं गया। उसने गुस्से से कार पर पच मारा। उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसे क्या हो जाता है बार बार अगर वह लड़के के कहर को छेड़ भी रहे तो उससे उसे क्या फर्क पड़ता है। उसका दिल किया था कि वह जान ले ले उन लोगों की। एलविश के हाथ में मौजूद सिगरेट जलने लगी थी और उसके हाथ भी जल रहा था, पर उसे कोई एहसास नहीं हो रहा था। इस वक्त उसकी आंखों के सामने कहर घूम रही थी। मैं तुमसे नफरत करता हूँ कहर रघुवंशी, फिर भी तुम्हारी तरफ क्यों खींचा चला जाता हूँ मैं। एलविश को खुद पर ही बहुत गुस्सा आ रहा था क्योंकि वह बार बार कहर के बारे में सोच रहा थी और क्यों वह उसके पीछे पीछे यहाँ तक आ गया और उसे क्यों बर्दाश्त नहीं हुआ जब वह लड़के कहर को छेड़ रहे थे उस वक्त। तो उसका दिल किया था कि वह उन लड़कों की जान ले ले। काफी देर तक एलविश वहीं खड़ा रहा और सिगरेट के कश भरता रहा। ठंडी हवाएं उसे छू रही थी। वहीं दूसरी ओर कहर होटल पहुंच गई थी और अपने फ्लैट पर पर पहुंचकर उसने जल्दी से डोर को ओपन किया और अंदर चली गई। उसने लिविंग हॉल में नीना और भीना को देखा जो एक दूसरे से बातें कर रही थी। कहर उन्हें देखते हुए पूछा कि विहान, ईशान, विवान कहाँ हैं? भीना ने मुस्कुराते हुए जवाब के कि विवान, विहान, ईशान तीनों कमरे में है और सो रहे हैं। उन्हें देखकर कहर गहरी सांस लेते हुए अपना सर हाँ हिला दिया और उसके बाद भीना वहां से चली गई। कहर ने अपना कोट और टोपी निकालकर साइड में रखा और शॉवर लेने के लिए चली गई। थोड़ी देर बाद वह नाइट सूट पहनकर अपने बेटों के कमरे में आए तो देखा कि उसके बेटे कंबल के नीचे आराम से सो रहे हैं। उन तीनों के आईपैड साइड टेबल पर रखे हुए हैं। ये देखकर कर मुस्कुराए और आकर अपने तीनों बेटों को बारी बारी से गुड नाइट किस दे दी। अगली सुबह एलविश हॉस्पिटल आया हुआ था अपनी दादी से मिलने, क्योंकि उसके दादी की सेहत में धीरे धीरे सुधार आने लगा था उसे देखकर। और जब एलविश वहां होता तो फैमिली का कोई मेंबर वहां पर नहीं होता, पर एलविश की फैमिली में उसने यह अनाउंस कर दिया था कि वह अपने मैनेजर ध्रुव रघुवेंद्र सिंह अपने मामी की बड़ी बेटी की शादी तय कर चुका है और किसी की इतनी हिम्मत नहीं थी कि वह उसके फैसले को मना कर दे, क्योंकि उसके मामा इस दुनिया में नहीं थे और उसकी मामी और उनकी बेटी उनके घर पर रहते थे। उसकी मामी ने एलविश का शुक्रिया किया, उन्हें एलविश पर पूरा भरोसा था, अगर उन्होंने उनकी बेटी के लिए किसी को ढूंढा है तो वह परफेक्ट ही होगा, पर वही उनकी बेटी यह जानने से खुश नहीं थी और वह रोते हुए वहां से भाग गई थी। एलविश ने ये देखा तो वह निम्मी से मिलने के लिए वार्ड से बाहर आ गया और देखा तो निम्मी बाहर बैठकर रो रही थी। एलविश ने उसे सर्द निगाहों से देखते हुए कहा, अगर तुम्हें रिश्ता पसंद नहीं है तो तुम साफ साफ मना कर सकती हो, पर अगर तुम्हारा कोई अफेयर चल रहा है तो तुम मुझे वह भी बता सकती हो। एलविश के मामी की लड़की का नाम नायरा था। नायर ने अपना सर उठाकर देखा और खड़ी होते हुए बोली, भाई क्या हम अकेले में बात कर सकते हैं? एलविश ने अपना सर हाँ में हिला दिया। उसके बाद वह आगे आगे चलने लगा और नायरा उसके पीछे पीछे चलने लगी और वह दोनों ही कार में बैठे हुए थे। एलविश कार ड्राइव कर रहा था। वह दोनों एक रेस्टोरेंट में जाकर बैठ गए और नायरा रो रही थी तो एलविश उसे देखते हुए कहा, what happened, tell me, क्या तुम्हें ये रिश्ता नहीं पसंद? नायरा एलविश को देखते हुए, ऐसी बात नहीं है भाई, मुझे स्टडीज करनी है और मैं माँ को अकेले छोड़कर नहीं जाना चाहती। एलविश ने नायर को देखते हुए कहा, तुम 22 साल की हो चुकी हो और तुम्हें सिर्फ एंगेजमेंट करनी है, तुम अपनी स्टेटस कंप्लीट कर सकती हो, ध्रुव को इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। एलविश ने नायरा को आंखों को आंसू भरी देखते हुए कहा, क्या तुम किसी को पसंद करती हो? नायरा ने अपना सिर नीचे झुका लिया और कुछ नहीं बोली। एलविश अपनी जगह से खड़ा हुआ और नायरा को ही सर्द निगाहों से देखते हुए बोला, अपनी इंगेजमेंट पार्टी के लिए शॉपिंग की तैयारी करना शुरू कर दो और अगर किसी को प्यार करती भी हो तो उसे भूल जाओ। एलविश इतना कहते हुए चला गया। वहीं नायरा वहां पर बैठी बैठी रोने लगी। उसने किसी को फोन किया और फोन पर फूट फूट कर रोने लगी। एलविश बाहर आया और उसने किसी को कॉल कर कहा, मुझे नायरा की सारी डिटेल्स चाहिए कि वह कहाँ कब किससे मिलने जाती है, उसकी कॉलेज से लेकर उसके इंस्टीट्यूशन तक की सारी डिटेल्स मुझे मेरे पास चाहिए। इतना कहते हुए उसने कॉल कट कर दिया और फिर वह वहां से ऑफिस के लिए निकल गया। कहर अपने तीनों बेटों को लेकर हॉस्पिटल आई थी उनका डेली चेकअप के लिए, क्योंकि डॉक्टर थॉमस ने उसे कहा था कि उसे रोजाना होगा। कहर के तीनों बेटों यहाँ रोज रोज आकर थक गए थे और उन्हें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था, पर वह अपनी मम्मा से डरते थे इसलिए उनसे शिकायत भी नहीं कर सकते थे, वरना उनकी मम्मी उन्हें उल्टा लटका देगी। कहर को आज मीटिंग के लिए एलविश के ऑफिस जाना था। उसे कल ही मेल आया था, उसे विकसित एरिया पर भी जाना था।
जहां पर हॉल डेकोरेट होगा और एक एक चीज खुद देखनी दी। उसने अपनी टीम को भी कॉल कर दिया था यहां पर आने के लिए, क्योंकि यहाँ पर उसे कुछ मेंबर्स की जरूरत थी। पर कहर रही इस बात से अनजान थी कि कोई उसे पर नजर रखे हुए हैं और उसे काफी देर से देखे जा रहा है। कहर अपना सिर उठाकर इधर उधर देखती है, लेकिन उसे कोई भी नहीं देखता। जो शख्स कहर को इतनी देर से घूर रहा था वह दीवार के पीछे छुप गया और उसकी आंखें गहरी हो गई। एलविश अपने ऑफिस में बैठा हुआ था और लैपटॉप पर कुछ चेक कर रहा था, तभी उसके सामने उसका मैनेजर ध्रुव राघवेंद्र आ गया। उसने एलविश को ग्रिट करते हुए कहा, यश बॉस, आपने मुझे याद किया। एलविश ने भी ध्रुव की तरफ एक नजर देखा और बोला, बैठो। एलविश के ऑर्डर पर ध्रुव भी चेयर पर बैठ गया और एलविश को देखने लगा। एलविश ने कहा, क्या तुम्हारा कहीं अफेयर चल रहा है? ये सुनकर तो ध्रुव हैरान हो गया, क्योंकि उसके बॉस आज काम से रिलेटेड सवाल नहीं पूछ रहे थे, बल्कि उससे पर्सनल सवाल पूछ रहे थे। उसने एक पल के लिए चौंक कर बोला, व्हाट? एलविश ने दोबारा अपने सवाल को दोहराते हुए कहा, क्या तुम्हारा कहीं अफेयर चल रहा है या तुम्हारी कोई गर्लफ्रेंड है या तुम कहीं पर शादी करने वाले हो? मुझे अपना सवाल दोबारा दोहराना पसंद नहीं है, एलविश ने सर्द आवाज में कहा। एलविश का ये बात सुनकर ध्रुव सीरियस हो गया और उसने जवाब देते हुए कहा, नो सर, मेरे ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इसलिए मुझे इन सब चीजों के बारे में सोचने का टाइम नहीं मिलता। ध्रुव का जवाब सुन एलविश बोला, गुड, तुम मेरी बहन से शादी करोगे? ये सुनकर तो ध्रुव के पैरों तले जमीन खिसक गई और उसे झटका सा लगा। उसने अपना सर उठाकर एलविश को देखते हुए चौंक कर सवाल किया, क्या सर? एलविश ने कहा, यस, तुमने जो सुना मैंने वही कहा। मैंने तुम्हारा रिश्ता अपनी बहन से तय कर दिया है और तुम दोनों की शादी भी जल्दी ही मैं अनाउंस कर दूंगा। तुम मेरी बहन से मिल सकते हो और अगर तुम्हें इस रिश्ते से कोई भी ऐतराज है तो तुम मुझे साफ साफ मना कर सकते हो। ये कहते हुए एलविश ने अपनी बहन की तस्वीर ध्रुव के सामने रख दी और बोला, तुम मेरी कंपनी के सबसे काबिल एम्प्लॉय हो और तुम्हारे बिहेवियर को देखते हुए मुझे लगता है कि मेरी बहन तुम्हारे साथ ज्यादा खुश रहेगी। शादी की सारी जिम्मेदारी मेरी, तुम बस शादी के लिए हाँ कर दो। ध्रुव अभी एक सदमे से उभर नहीं पाया था कि उसे एलविश ने दूसरा सदमा दे दिया था कि वो अग्निवंशी फैमिली का हिस्सा बन सकता है और एलविश उस पर इतना ट्रस्ट करता है कि वो अपनी बहन का हाथ उसके हाथ में दे रहा है। ध्रुव को यकीन नहीं हो रहा था, उसे ऐसा लगा शायद वो सपनों की दुनिया में है। उसने खुद को एक जोर का चांटा मारा, तब जाकर उसे होश आया कि ये सब कुछ सच में हो रहा है। उसका दिल जोर से धड़कने लगा और उसने धीरे से एलविश की बहन की फोटो को उठाकर देखा और देखता ही रह गया। नायरा बहुत खूबसूरत थी, जिसे देखकर ध्रुव के दिल की धड़कन बढ़ गई और उसने एलविश की तरफ देखते हुए कहा, बॉस, क्या आप मुझे कुछ वक्त देंगे? मैं इस बारे में अपनी मॉम से डिस्कस कर लूं। एलविश ने गहरी आंखों से ध्रुव को देखते हुए कहा, ओके बट तुम मुझे ये बताओ कि मेरी बहन तुम्हें कैसी लगी। मैंने तुम्हें अपनी बहन के लिए इसलिए चूज किया है क्योंकि तुम एक लॉयल इंसान हो, अपने काम को लेकर डेडिकेटेड हो, अपनी फैमिली से प्यार करते हो और मैं चाहता हूं कि तुम मेरी बहन को उतना ही खुश रखो। तुम एक रिस्पॉन्सिबल इंसान हो, इसलिए मैंने तुम्हें अपनी बहन के लिए चुना है। एलविश के मुंह से इतनी तारीफ सुनकर ध्रुव तो हवा में उड़ने लगा था क्योंकि पहली बार था कि उसके बॉस उसकी तारीफ कर रहा था, वरना आज तक उसने उसके काम पर अच्छा भी नहीं बोला था, पर वो अपने बॉस के गुड बुक्स में था ये जानकर उसे बहुत अच्छा लगा। केहर को जब रियलाइज हुआ कि कोई उसे देख रहा है इसलिए वो जल्दी से उठकर वहां पर चेक करने के लिए आई, पर वहां पर कोई नहीं था। उसने सोचा कि शायद वो कुछ ज्यादा ही सोच रही है, इसलिए वो वापस कमरे में आ गई और अहान विहान ईशान के साथ बैठकर उन्हें खाना खिलाने लगी। इधर एलविश फोन पर किसी से बात कर रहा था, रिपोर्ट्स का क्या हुआ, मुझे रिपोर्ट्स कब तक मिलेंगे। दूसरी तरफ से फोन पर किसी ने कुछ कहा जिसे सुनकर एलविश गुस्से से भड़क उठा और बोला, मतलब क्या है कि तुम्हारा रिपोर्ट चोरी हो गया, मुझे जल्द से जल्द रिपोर्ट्स अपने सामने चाहिए। एलविश इस वक्त गुस्से से फोन पर चिल्ला रहा था और पता करो कि रिपोर्ट्स को किसने गायब किया, अब हमारे पास सैंपल्स भी नहीं है, उन सैंपल्स का इंतजार मैं बहुत मुश्किल से किया था और रिस्क लेकर। एलविश को गुस्सा इसलिए आ रहा था क्योंकि सच उसके सामने आने वाला था, पर यह केमिस्ट्री बनकर रह गई और कौन हो सकता है जिसने रिपोर्ट्स को चुराया हो, कौन है जो नहीं चाहता कि उसके सामने सच है। तभी अचानक से एलविश के दिमाग में कहर का नाम आया और वह गुस्से से बोला कि अगर ये तुमने किया है तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। कहर रघुवंशी एलविश की आंखों में जैसे आग जल रही हो और तुम नहीं रोक सकती मुझे। The end.
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे।